ये दुनिया इतनी बड़ी और पुरानी है कि यहाँ पर मेगालोडोन जैसे बड़े जीब से लेकर डाइनेसॉर्स तक पास्ट में एक्जिस्ट करता था और दूसरी तरफ आप ऐसे जीबों के बारे में भी सुने होंगे जो दिखने में जितना प्यारा लगता है हकीकत में उतना ही जहरीला और खतरनाक होता है लेकिन आज मैं ऐसे जीबों के बारे में बात करने जा रहा हूँ जिसके बारे में शायद ही आपने पहले कभी सुना होगा और हो सके तो वीडियो के एकदम लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि लास्ट वाला क्रेचर सबसे कमाल का होन फेमस है 2004 से पहले साइंटिस्ट को मालूम ही नहीं था उनके लॉंग ट्रांसपरेंट हेड और सिलिंड्रिकल आई होने का कारण लेकिन बाद में रिसर्च के दौरान पता चला कि इनके लॉंग ट्रांसपरेंट सर्च से ये अपने चारोर क्या चल रहा है ये महसूस कर सकत है और तैरते वक्त इनका सिलिंड्रिकल आई आपवा डारेक्शन में देख सकता है जो इनको 800 मिटर दूरी तक शिकार ढूंडने में मदद करता है सीरियल लीफ बीटल ये इनसेक्स दीखने में तो एक और्डिनरी ग्रैसोबर जैसा ही लगता है और बाकी इनसेक्स की तरह इनके पास भी चमकीले उइंग्स होते हैं लेकिन सीरियल लीफ बाकी इनसेक्स से काफी अलग है ये अपने सरीर से एक जेली जैसा पदार्थ रिल करता ब्राजीलियन ट्री होपर अगर आप दुनिया भर के तमाम अजीबों गरीब क्रीचर के बॉड़ी पार्ट्स को मिक्स करके एक नया क्रीचर का शेप देंगे तो वो बिल्कुल एक मॉंस्टर जैसा दिखेगा और ब्रजीलियन ट्री होपर जैसा ही कुछ उसका नतीजा निकलेगा एवलुशन के कारण ये ट्री होपर देखने में इतना डड़ाबना है कि कोई वीन का शिकार करने से पहले दो बार सोचेगा ब्रजिलियन ट्री होपर के सरके उपर स्फिरिकल सेप का कुछ बॉल्स होता है जो बिल्कुल एक टावर जैसा सेप लेकर पीछे की और जाता है और ये इन्हें दूसरे जीवों से बचने में मदद करता है घने जंगल में आप जितना ड़ाब न दिखोगे आपके सर्वाइब करने का चां जाई में रहता है और छोटे-छोटे मचलियों का शिकार करता है इसे नॉक्टर्नल यानि मिशाचर टाइप के एनिमेल्स की कैटेगोरीज में रखा गया है क्यूंकि ये दिन में मिट्टी में छूप जाता है और रात को शिकार करने निकलता है हैक फिस्ट लहर की ओपोज जड़ा दवाब या प्रिशर क्रेट करता है हैक फिस्ट की इन ही हरकतों के कारण इसे दुनिया के घिनोने जीवों में से एक माना जाता है अगर आप एंटीकूट एनिमेल्स का खोच कर रहे है तो आपको बता दू एससीन बग्स आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट है व लेकिन ये किसी भी बड़े शिकारी से कम नहीं होता और अब चाहके भी इन इंसेक्ट से छुप नहीं पाएंगे ये दर असल रात में शिकार करने निकलता है और दिन में ये पेर पौधों में छुपा रहता है मेरी मानो तो तो मैं ये नहीं चाहूँ गा आप में से किसी क वी इनके साथ जिंदिगी में कभी मुलाकात हो के किलडे साइंटिस्ट को इस क्रिचर के बारे में ज्यादा कुछ पता नहीं है क्यूंकि ये ज्यादातर टाइम मिट्टी के अंदर रहता है तो इनके उपर ज्यादा रिसेर्च कर पाना संभब नहीं हो पाया है जो लोग इन के आखिर में एक बड़ा सा पत्थर रख देता है पहले तो साइंटिस्टों को ये लगा कि ये पत्थर दूसरे अनिमेल्स या क्रिचर को रोकने के लिए रखा गया है लेकिन रिसेर्च के बाद ये आखिर गलत सा भीत हुआ और बाद में जो पता चला उसे जानकर रिसेर अत्वर कैसे हो सकता है और लास्ट वाला क्रीजड जिसका अब सवही इंतजार था और इस हांड लिजाट का सरीर कुछ सॉलीड या टफ मेटीरियल से बना हुआ होता है जिसके कारण ये और भी ज्यादा खतरनाक दिखता है तो इन सारे क्रीचर में से आपको कौन सा क्रीचर सबसे अच्छा और खतरनाक लगा नीचे कॉमेंट करके जरूर बताए और अगर य एसी ये वीडियोस हर अपते लाता रहता हूँ तो मिलता हूँ अपसे अगले वीडियो में और हमेशा की तरह थैंक्स पर वाचिंग